Hello student, my name is Raj Chhetri और मैं आप सभी लोगों को मेरे अपने चैनल INCEPTION COACHING INSTITUTE पे स्वागत करता हूँ। आज हम लोग एक नया टॉपिक सिंप्लीफिकेशंस करने वाले हैं और सिंप्लीफिकेशंस के Part-1 में मैं आप लोगों को पढ़ाने वाला हूँ Ladder Fractions, जो कि हर एक एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट होने वाला है, ठीक है ना। तो हम लोग सबसे पहले जानने की कोशिश करेंगे कंसेप्ट, और कंसेप्ट जानने के बाद में मैं आप लोगों को बताऊँगा कि क्वेश्चंस को करने का जो बेस्ट अप्रोच होता है वो क्या होता है, ठीक है। और हम लोग वो सारे क्वेश्चंस को करने की कोशिश करेंगे जो प्रीवियस ईयर एग्जाम में पूछा जा चुका है और हो सकता है आगे आने वाले एग्जाम में भी पूछा जाए, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते, जानते हैं Ladder Fractions होता क्या है। तो देखिए जो यहाँ पर Ladder Fractions लिखा हुआ है, Ladder Fractions में एक टर्म में लिखा हुआ है यहाँ पर फ्रैक्शंस। तो हम लोग सबसे पहले समझने की कोशिश करते हैं कि ये फ्रैक्शंस होता क्या है, ठीक है। तो देखिए यदि मैं आप लोगों से पूछूँ कि व्हाट इज़ फ्रैक्शंस, तो आपका उत्तर होगा sir fractions is a rational number. Fractions क्या होता है? एक रेशनल नंबर होता है। Fractions is a rational number, ठीक है। चलिए रेशनल नंबर, रेशनल नंबर। अब मैंने आप लोगों से पूछा कि रेशनल नंबर होता क्या है, fractions is a rational number, ठीक है ना। तो रेशनल नंबर को हम लोग हिंदी में बोलते हैं परिमेय संख्या। तो परिमेय संख्या या रेशनल नंबर वो सारे नंबर को हम लोग बोलते हैं जिसको हम लोग पी बाई क्यू के फॉर्म में लिख सकते हैं, यानी कि all those numbers that can be written in the form of P by Q, ठीक है ना। वो सारे नंबर जिसको हम लोग पी बाई क्यू के फॉर्म में लिख सकते हैं उसे ही हम लोग क्या बोलते हैं, रेशनल नंबर बोलते हैं। जहाँ पर पी और क्यू, जो पी और क्यू है ना, पी एंड क्यू, पी और क्यू बोथ आर इंटीजर्स होता है, दोनों ही क्या होता है, बोथ आर इंटीजर्स। अब यहाँ पर मैंने लिखा है इंटीजर। इंटीजर का मतलब क्या होता है, इंटीजर को हम लोग हिंदी में बोलते हैं पूर्णांक, यानी कि एक अंक जो कि कंप्लीट हो अपने आप में, उसे हम लोग क्या बोलते हैं, पूर्णांक, ठीक है ना। P and Q both are integers, दोनों के दोनों इंटीजर्स होना चाहिए और जो क्यू है ना, क्यू का मान जीरो के बराबर नहीं आना चाहिए, ये फ्रैक्शंस होता है। बात आई समझ में? यदि क्यू जीरो के बराबर हो तो हम लोग फिर उसको फ्रैक्शंस नहीं बोल सकते। अब देखिए एग्जाम्पल के लिए यदि मैं आप लोग को बताऊं तो मेरे पास में मैंने कोई एक नंबर ले लिया इस प्रकार से पाँच बटे में सात, और मैंने आप लोगों से बोला कि ये क्या ये फ्रैक्शंस है, तो आपका उत्तर आएगा yes sir it is of fractions. क्यों फ्रैक्शंस है? क्योंकि सर इसमें ना पी का मान है कितना, पाँच, और क्यू का मान कितना है, सात। बात आई समझ में? तो हम लोग इसको लिखते हैं क्या, पाँच बटे में सात। तो पाँच बटे में सात में देखिए जो क्यू है ना वो जीरो के बराबर नहीं है। क्यू किसके बराबर नहीं है, जीरो के बराबर नहीं है। यदि क्यू जीरो के बराबर होता तो ये फिर ये फ्रैक्शंस नहीं होता। क्लियर है ना। अब देखिए जो भी नंबर हम लोग पी बाई क्यू के फॉर्म में लिखते हैं उसे मैंने बोला कि इसको हम लोग बोलते हैं क्या, फ्रैक्शंस बोलते हैं। तो फ्रैक्शंस में जो ऊपर वाला है ना इसको हम लोग बोलते हैं क्या, न्यूमरेटर बोलते हैं, जिसको हिंदी में बोला जाता है अंश, ठीक है ना। इसको क्या बोलते हैं हम लोग, न्यूमरेटर बोलते हैं। और ये नीचे वाले क्यू को हम लोग क्या बोलते हैं, डिनोमिनेटर बोलते हैं। इसको हम लोग बोलते हैं डिनोमिनेटर, यानी कि हर। बात आई समझ में? तो फ्रैक्शंस में होता है एक न्यूमरेटर और दूसरा होता है क्या, डिनोमिनेटर। तो न्यूमरेटर बाय डिनोमिनेटर क्या होता है, फ्रैक्शंस होता है। तो चलिए आप लोग को शायद फ्रैक्शन समझ में आ गया होगा। अब मैं थोड़ा एक चीज़ आप लोग को बताने की कोशिश करता हूँ। मैंने कोई एक फ्रैक्शंस लिख लिया इस प्रकार से, मान लीजिए कि मेरे पास में कोई फ्रैक्शंस है दो, दो बट, दो प्लस दो बटे में तीन, इस प्रकार से मैंने कोई एक फ्रैक्शंस लिखा है। और मैंने दूसरा फ्रैक्शंस लिखा है टू टू बाई थ्री इस प्रकार से लिखा है और मैंने आप लोगों से पूछा कि आप लोग ना इसको सिंप्लीफाई करके दिखाइए, तो आपका उत्तर होगा सर देखिए मैं आपको सिंप्लीफाई करके दिखा रहा हूँ। कैसे करते हैं? तो आप लोग बोलेंगे तीन और दो को मल्टीप्लाई करते हैं पहले, तीन दूनी छः, छः प्लस दो कितना होगा आठ, आठ बटे में कितना आएगा तीन। फिर हम लोग क्या करते हैं, हम लोग फिर इसको भाग लगाते हैं। कैसे भाग लगाते हैं, देखिए तीन से आठ को भाग लगाएंगे तो ये दो बार जाएगा, तीन दूनी छः, और बचा कितना दो, दो बट्टे में तीन, यानी कि जो हम लोग का उत्तर आया वो कितना आया दो, दो बट्टे में तीन आया, ठीक है ना। यानी कि जब मैंने इसको सॉल्व किया तो मेरे पास में ये वाला मिक्स फ्रैक्शंस हम लोग आ, मतलब मुझको मिला, ठीक है ना। तो अब देखिए क्या ये चीज़ यही है ना जो थोड़ी देर आगे मैंने बताया था, देखिए है या नहीं। मैंने क्या बोला कि मैंने यहाँ पर कोई दो फ्रैक्शंस लिखा है और मैंने फ्रैक्शंस को डिफरेंट डिफरेंट मतलब वे में लिखा है, डिफरेंट डिफरेंट तरीकों में लिखा है। तो आप लोग बताइए क्या ये दोनों लगने में एक जैसा लग रहा है क्या? नहीं, दोनों सेम तो नहीं लग रहा है, लेकिन दोनों होता क्या है सेम है। बस डिफरेंस ये है कि इसके आगे यहाँ पर देखिए, यहाँ पर बस प्लस का साइन है बीच में, है या नहीं बताइए। यहाँ पर बीच में क्या है प्लस का साइन है। इसका मतलब ये है कि इसका मतलब साफ है कि सर आप फ्रैक्शंस को चाहे ऐसे लिखिए टू टू बाई थ्री लिखिए, या इसको लिखिए आप two two by three directly इस प्रकार से लिखिए, two plus two by three और equal to two two by three लिखिए, दोनों का मतलब क्या होता है सेम होता है। तो आपको अब से कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है। यदि मैं फ्रैक्शंस को इस प्रकार से लिखूँ पाँच प्लस पाँच बटे में सात लिखूँ, या इसको मैं फाइव फाइव बाई सेवन लिखूँ, दोनों का मतलब क्या होता है सेम होता है। क्या यहाँ तक बात क्लियर है? तो चलिए मैं आप लोग को और एक दूसरा कंसेप्ट बताता हूँ जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। चलिए इधर में देखिए मैं आप लोग को बोल रहा हूँ कि मेरे पास में कोई एक फ्रैक्शन है, इस प्रकार से लिख दिया मैंने, मान लीजिए कि two divided by three by four इस प्रकार से मैंने लिखा है। मैंने आप लोग से बोला कि आप लोग ना इसको एक बार सिंप्लीफाई कर दीजिए, इसको सॉल्व कर दीजिए। तो आप लोग कैसे सॉल्व करेंगे सर? इसका मतलब होता है आप लोग बोलेंगे कि सर देखिए ये जो टू है ना, टू को डिवाइड करना है, किससे डिवाइड करना है थ्री बाई फोर से डिवाइड करना है, ये आप लोग बोलेंगे मुझको, ठीक है। तो चलिए सिंप्लीफाई करते हैं, क्या आता है देखिए, तो टू डिवाइड को चेंज करेंगे मल्टीप्लाई में, तो फोर जाएगा ऊपर और नीचे कौन आएगा तीन आएगा, है या नहीं बताइए। तो यहाँ से जो आंसर आएगा हम लोग के पास में एट बाई थ्री आएगा। क्या बात क्लियर है यहाँ तक? तो ये बहुत बढ़िया। अब देखिए, अब इसी चीज़ को क्या मैं डायरेक्टली नहीं कर सकता था, तो ये तो हम लोग को बचपन में इस प्रकार से करने के लिए सिखाया जाता था, लेकिन हम लोग को कॉम्पिटिटिव एग्जाम में थोड़ा सा कैलकुलेशंस अच्छा करना होता है, यानी कि फास्ट करना होता है यदि आप लोग को टाइम में पेपर को कंप्लीट करना है तो, ठीक है ना। तो हम लोग क्या करेंगे कि हम लोग इसका देखिए डायरेक्टली क्या करते हैं, इस चार से ना ऊपर वाले यानी कि जो नीचे वाला जो नंबर है, यानी कि नीचे वाला फ्रैक्शंस का जो डिनोमिनेटर है उससे हम लोग ऊपर वाले फ्रैक्शंस को मल्टीप्लाई करते हैं, ऊपर वाले फ्रैक्शंस के न्यूमरेटर को मल्टीप्लाई करते हैं। तो देखिए क्या आता है यहाँ से, तो दो गुना चार क्या होगा, ये आठ होगा, आठ बटे में नीचे क्या है तीन है। तो हम लोग डायरेक्टली इस प्रकार से फ्रैक्शंस को डिनोट कर सकते हैं। चलिए एक और एग्जाम्पल लेता हूँ। मान लीजिए कि मेरे पास में कोई एक फ्रैक्शन से इस प्रकार से दो तीन बटे में सात इस प्रकार से लिखा, तो आप लोग कैसे कैसे इसको सॉल्व करेंगे सर? बहुत सिंपल हो गया अब तो। देखिए सात गुना दो कितना होगा चौदह, और चौदह बटे में क्या होगा ये तीन होगा। बात आई समझ में? तो चलिए मैं आप लोग को और एक दूसरा तीसरा फ्रैक्शंस दिखाता हूँ, आप लोग को शायद ये समझ में आ गया होगा।
चलिए मैं दूसरा और एक फ्रैक्शंस लेता हूँ, आप लोग एक बार अगर समझ में नहीं आ रहा है तो एक बार वीडियो को रिपीट करके देख लेना, समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो चलिए मैं और एक दूसरा फ्रैक्शंस लेता हूँ। मान लेते हैं कि मेरे पास में कोई एक फ्रैक्शन है इस प्रकार से, देखिए मैंने लिखा है two plus two two by three इस प्रकार से लिखा है मैंने, और मैंने बोला कि आप लोग ना इसको सिंप्लीफाई कीजिए। तो देखिए सर, यदि यहाँ पर ना ये दो नहीं होता, थोड़ी देर के लिए मैं बोल रहा हूँ, ये दो नहीं होता तो फिर क्वेश्चन फिर पहले की तरह बन जाता है या नहीं। तो फिर हम लोग इसको कैसे सॉल्व करेंगे? देखिए सर दो तो यहाँ पर यही है, सबसे पहले हम लोग को काम करना होता है नीचे से, तो हम लोग इस नीचे वाले नंबर को ऊपर वाले नंबर के साथ में मल्टीप्लाई करेंगे तो तीन गुना दो कितना होगा, छः, और छः बटे में नीचे क्या होगा बताइए, ये दो होगा, होगा या नहीं होगा। और इसको यदि हम लोग सिंप्लीफाई करें तो दो से तीन बार कैंसिल हो जाएगा और दो और तीन कितना होगा, पाँच होगा। क्या यहाँ तक बात क्लियर है? चलिए एक और क्वेश्चन लेता हूँ मैं आप लोगों के लिए, और मैं आप लोगों से बोलता हूँ कि आप लोग ना इसको थोड़ा सा एक बार कैलकुलेट करके देखिए खुद से, मेरे करने से पहले आप लोग वीडियो को पॉज कीजिए और खुद से करने की कोशिश कीजिए। चलो मान लेता हूँ कि मेरे पास में कोई एक फ्रैक्शन है इस प्रकार से, देखिए two by three divided by four by nine, ठीक है। ये मैंने आप लोगों से बोला कि आप लोग ना इसको सॉल्व कर दीजिए। तो आप लोग कैसे सॉल्व करेंगे सर? ये तो बहुत ही सिंपल है, क्योंकि हम लोग को बचपन में पढ़ाया गया था। ये टू बाई थ्री हम लोग लिखेंगे और यहाँ पर डिवाइड है तो डिवाइड का साइन लगा देंगे इस प्रकार से और भाग कर देंगे फोर बाई नाइन से। तो इसको भाग करने पर क्या आएगा, देखिए ये टू बाई थ्री तो एज इट इज़ रहेगा, इंटू करेंगे नाइन को ऊपर लेके जाएंगे और नीचे फोर से मल्टीप्लाई कर देंगे इस प्रकार से, यानी कि हम लोग क्या कर देंगे, वैल्यू को रेसिप्रोकल कर देंगे, ठीक है, या एक्सचेंज बोलते हैं। तीन से ये कितनी बार, तीन बार, अब दो से ये कितनी बार, दो बार। तो देखिए हम लोग का जो फ्रैक्शंस आया सॉल्व करने के बाद में कितना आया, तीन बटे में दो। बात आई समझ में? या तो हम लोग इसको लिखते हैं मिक्स फ्रैक्शन से वन वन बाई टू। क्या यहाँ तक बात क्लियर है? चलिए बहुत बढ़िया, ठीक है ना। अब देखिए ये तो हो गया आपका एकदम बेसिक मेथड जो शायद सबको आता है, लेकिन हम लोग को करना होता है डायरेक्टली। देखिए तो डायरेक्टली हम लोग कैसे करेंगे, मैंने थोड़ी देर आगे बताया कि यहाँ से जो ऊपर वाला जो फ्रैक्शन है ना, इसका न्यूमरेटर और नीचे वाले का डिनोमिनेटर, बात आई समझ में, दोनों को मल्टीप्लाई करना है। अब देखिए इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो ये कितना आएगा, एटीन, ठीक है। अब आप लोग को क्या करना है, नीचे वाले मतलब ऊपर वाले का डिनोमिनेटर और नीचे वाले का न्यूमरेटर, इसको मल्टीप्लाई करना है। तो आएगा कितना, देखिए तीन गुना चार कितना होगा, बारह। बात आई समझ में। अब बस कैंसिल करना है, देखिए दो छः से कैंसिल कर देंगे तो छः गुना तीन कितना होगा, अठारह, छः गुना दो कितना होगा, बारह। तो हम लोग डायरेक्टली रिजल्ट पर पहुंच सकते हैं, ठीक है। तो इतना कैलकुलेशंस करने की ज़रूरत नहीं है, आप लोग सीधा सीधा देखिए इस चीज़ को आप लोग को ध्यान में रखना है। और ये आ, आगे जितने भी क्वेश्चंस हम लोग को दिख, दिखेगा जो प्रीवियस ईयर एग्जाम में आया हुआ है, उसमें हम लोग को इस कंसेप्ट की ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है। तो चलिए और एक दो एग्जाम्पल लेता हूँ मैं आप लोग को समझाने की कोशिश करता हूँ कि होता क्या है, तब जानेंगे हम लोग Ladder Fractions होता क्या है और Ladder Fractions में किस किस प्रकार के क्वेश्चंस बनाए जाते हैं, ठीक है। तो फिर देखना आप लोग क्वेश्चंस को यूँ चुटकियों में उड़ा देंगे। देखिए मैंने बोला मेरे पास में कोई एक फ्रैक्शन है इस प्रकार से, देखिए मैंने लिख दिया ये one plus two by three by four यहाँ पर लिख दिया और एक प्लस वन इस प्रकार से लिख दिया। और मैंने बोला कि आप लोग ना इसको एक बार सॉल्व करके दिखाइए। तो देखिए जो फ्रैक्शंस है, इस प्रकार के फ्रैक्शंस को हम लोग एक्चुअली बोलते हैं Ladder Fraction है। लेडर, लेकिन Ladder Fraction है, लेकिन बहुत सिंपल वाला Ladder Fraction है। हम लोग क्या करते हैं कि सबसे पहले इस वाले वैल्यू को नीचे वाले से हम लोग को सॉल्व करना होता है Ladder Fractions को, ठीक है। तो हम लोग सबसे पहले इसको सॉल्व करते हैं। तो इसको सॉल्व करने पर क्या आएगा देखिए, तो सर थोड़ी देर आगे आपने बताया था कि कोई फ्रैक्शंस इस प्रकार से लिखा जाए वन थ्री बाई फोर, तो इसको सॉल्व करना आसान होता है। हम लोग कैसे लिखते हैं, चार एक एक चार प्लस तीन कितना होगा, ये सात बटे में चार होगा, होगा या नहीं होगा, ठीक है ना। अब हम लोग क्या करेंगे देखिए, इसको तो अभी कंसिडर करना ही नहीं है। हम लोग करेंगे देखिए वन एज it is लिखेंगे। अब हमारे पास में देखिए, यदि मैं एक स्टेप आगे बढ़ता और आप लोगों से पूछता कि ये देखिए ये, ये नहीं होता, ये दो बटे में क्या होता, ये सात बटे में चार होता। और सात बटे में चार देखते ही मेरे दिमाग में घंटी बजा कि सर ये तो थोड़ी देर आगे ही तो हम लोगों ने किया था। हम लोग क्या करेंगे, चार और दो को मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर तो वन है, चार गुना दो कितना होगा आठ, बटे में नीचे कितना है सात। अब इसको सिंप्लीफाई करना है तो आसान है सिंप्लीफाई करना, तो सात प्लस सात एक सात, सात और आठ कितना होगा पंद्रह, पंद्रह बटे में क्या आएगा सात आएगा। मैं ये विश्वास रखता हूँ कि आप लोगों को यहाँ तक आता है, ठीक है ना। तो चलिए मैं अब आप लोगों को बताऊंगा कि जो Ladder Fractions होता है, Ladder Fractions को करता कैसे है, या Ladder Fractions का एक दो एग्जाम्पल लेता हूं और आप लोग को समझाने की कोशिश करता हूं कि Ladder Fractions होता क्या है और Ladder Fractions को करने का जो बेस्ट अप्रोच होता है वो होता क्या है। मैं उसके बाद में आप लोग को दिखाऊंगा कि जो, अ, क्वेश्चन से Ladder Fraction से वो किस प्रकार से किया जाता है। मान लेते हैं कि मेरे पास में कोई एक फ्रैक्शन इस प्रकार से लिखा हुआ है, देखिए one plus two by, two by one plus three by one plus one by two इस प्रकार से लिखा है मैंने कोई फ्रैक्शंस, और मैंने आप लोगों से बोला कि आप लोग ना इसको सॉल्व करके दिखाइए। तो देखिए सर, जब इस टाइप के क्वेश्चंस आपके एग्जाम में आते हैं तो हम लोग इसी को ही क्या बोलते हैं, Ladder Fractions, या इसी को ही नाम देते हैं Ladder Fractions का। तो जब भी Ladder Fractions के क्वेश्चंस आपको एग्जाम में देखने को मिले तो याद रखना है Ladder Fractions के क्वेश्चंस को हमेशा नीचे से सॉल्व किया जाता है, यानी कि नीचे से सॉल्व करते हुए हम लोग को ऊपर की तरफ जाना होता है, ठीक है। तो हम लोग सबसे पहले कहाँ से सॉल्व करेंगे, यहाँ से, और उसी कंसेप्ट को यूज करेंगे थो-, जो थोड़ी देर आगे मैंने आप लोगों को बताया था। देखिए क्या करेंगे, सबसे पहले हम लोग ये वन वन बाई टू को मल्टीप्लाई करेंगे। बात आई समझ में? मैं एकदम बेसिक बता रहा हूँ, फिर बताता हूँ आप लोग को करने का जो सही अप्रोच होता है वो क्या होता है। देखिए दो एक एक दो, पहले तो हम लोग इसको और इसको मल्टीप्लाई करेंगे और इसको जोड़ देंगे तो कितना आएगा यहाँ पर तीन बटे में दो आएगा। बात आई समझ में? चलिए यहाँ तक क्लियर है, ठीक है। अब हम लोग को क्या करना होता है कि देखिए इसका तो काम खत्म हो गया ना, इसका तो हम लोगों ने कैलकुलेट कर लिया और यहाँ पर आ गया कितना तीन बटे में दो। तो मैंने थोड़ी देर आगे बताया था आप लोगों की ये वन प्लस थ्री बाई, देखिए अब तो ये है ना हम लोग के पास में three by two, three by two है। तो इस टाइप के क्वेश्चंस को कैसे सॉल्व करना होता है इस वाले फ्रैक्शंस को, तो सर सिंपल है, बस आप क्या कीजिए, देखिए वन प्लस टू को ऊपर जाके मल्टीप्लाई, टू को ऊपर ले जाके मल्टीप्लाई कर दीजिए, ठीक है। तो ये दो गुना तीन कितना होगा, इसको और इसको मल्टीप्लाई कर दीजिए छः, छः बटे में कितना आएगा तीन, और इसको और इसको कैंसिल किया तो ये कितना आ जाएगा बताइए, ये तो आ जाएगा तीन से ये दो बार जाएगा तो दो प्लस एक कितना होगा तीन। तो देखिए जैसे ही मैंने इसको सॉल्व किया, इसको इस वाले पोर्शन को सॉल्व किया तो मेरे पास में कितना आया तीन आया।
केवल तीन बचा है। तो अब हम लोग के पास में करने के लिए क्या बचा है, हम लोग के पास में बचा है देखिए वन प्लस ऊपर में टू है और नीचे में क्या है थ्री है। बात आई समझ में? तो ये हो जाएगा आपका क्या, देखिए अब कैंसिल करेंगे तो सॉरी कैलकुलेट करेंगे तो क्या होगा, तीन एक तीन प्लस दो कितना होगा, ये पाँच बटे में तीन। तो ये तो होता है एकदम बेसिक अप्रोच। इस प्रकार के अप्रोच से आप लोग क्वेश्चंस को कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर कैंसिल किया, कैंसिल करते करते कैलकुलेशंस करके आप लोगों को दिखाया है, ठीक है। तो चलिए मैं और एक एग्जांपल लेता हूँ आप लोग को दिखाने के लिए। फिर इस क्वेश्चंस को करने का जो शॉर्टकट तरीका होता है, हम लोग शॉर्टकट तरीके को भी सीखेंगे अच्छी तरह से, ठीक है। यानी कि जो बेस्ट अप्रोच होता है उसको भी जानेंगे क्या होता है। देखिए मैं और एक क्वेश्चन ले रहा हूँ। सपोज मान लीजिए कि मेरे पास में कोई एक Ladder Fraction इस प्रकार से लिखा हुआ one plus one by one plus one plus one by two, और मैंने आप लोगों से बोला कि आप लोग इसको सॉल्व कीजिए। तो फिर आप लोग बोलेंगे सर कुछ भी नहीं होता है, देखिए सिंपल होता है। हम लोग क्या करेंगे, इसको और इसको मल्टीप्लाई कर देंगे सबसे पहले, तो दो एक दो और एक कितना होगा तीन, तीन बटे में दो आएगा, आएगा नहीं आएगा बताइए। इसका तो काम खत्म हो गया, ठीक। अब बचा है हम लोग के पास में क्या बताइए, हम लोग के पास में बचा है वन, ये, ये वाला प्लस वन है, ठीक है, ये वाला प्लस वन है। अब देखिए वन प्लस, ठीक है, अब ये जो दो बटे में तीन है उसको ऊपर ले जाके आ, इसको ना इस ऊपर ले जाके इस वन से मल्टीप्लाई कर देंगे दो को, तो ये दो गुना एक कितना होगा दो बटे में क्या होगा तीन, तो ये आ जाएगा तीन एक तीन प्लस दो कितना पाँच बटे में तीन। बात क्लियर है यहाँ तक। चलिए अब देखिए हम लोग के पास में पाँच बटे में तीन आया और इसका भी काम क्या हो चुका है, खत्म हो चुका है। देखिए जिसका काम खत्म हो गया मैंने उसको थोड़ी देर के लिए कैंसिल कर दिया। अभी मैं बस बता रहा हूँ कि करना क्या होता है, स्टेप क्या होता है, कि कैसे किया जाता है, फिर इसके बाद भी बताऊँगा कि आप लोग को कैसे करना है, ठीक है। अब देखिए हम लोग के पास में बचा है क्या ऊपर वाला, तो हम लोग क्या करेंगे वन प्लस इस ऊपर वाले यानी कि इस वाले तीन को ले जाके हम लोग किसके साथ मल्टीप्लाई कर देंगे वन के साथ में। बात है समझ में, यानी कि इस वाले थ्री से हम लोग क्या करेंगे, इस वाले वन को जो डिनोमिनेटर में है उस वाले तीन से हम लोग इस ऊपर वाले न्यूमरेटर को मल्टीप्लाई कर देंगे, तो ये आ जाएगा तीन और नीचे होगा ये ऊपर वाला वैल्यू पाँच, तो ये आपका सॉल्व करने पर आ जाएगा वन थ्री बाई फाइव। क्या हम लोग इसको ऐसे लिख सकते हैं ना? यस, बहुत बढ़िया, आप लोग को समझ में आ गया होगा। चलिए अब मैं बताता हूँ इस क्वेश्चन को करने का जो सही अप्रोच होता है, सही अप्रोच क्या होता है, ठीक है। चलिए जब भी आप लोग को Ladder Fractions दिखाई दे तो इधर उधर भटके भटकने की ज़रूरत नहीं है, आप लोग सीधा क्वेश्चंस को कर सकते हैं। देखिए मैंने एक क्वेश्चन लिया है यहाँ पर, मान लेते हैं कि क्वेश्चन से मेरे पास में वैसा ही क्वेश्चन से वन प्लस, यही क्वेश्चन था ना थोड़ी देर आगे, one plus one one plus one by two, बात आई समझ में। बस आप लोग को देखना है कि यहाँ पर कितने फ्रैक्शंस हैं, तो देखिए जितने फ्रैक्शंस है उतने इक्वल टू लगा दिया मैंने, एक दो और तीन, ठीक। फ्रैक्शंस के आगे जहाँ पर जब भागंश का जो साइन था वहाँ पर मैंने क्या कर दिया, इक्वल टू का साइन लगा दिया। तो सबसे पहले आप लोग क्या करेंगे कि देखिए मैं स्टेप नंबर वन एकदम स्टेप वाइज मैं आप लोग को बता रहा हूँ, ये ये है आपका टू और यहाँ पर मैंने लिखा है स्टेप नंबर थ्री। अभी तो मैं यहाँ पर करके दिखा रहा हूँ, बाद में डायरेक्टली मैं आप लोग को बताऊँगा कि कैसे किया जाता है। देखिए सबसे पहले क्या करना होता है कि आप लोग ना इसको सॉल्व करना है, ठीक है। तो दो गुना एक दो प्लस एक कितना होगा, तीन, तो ये आ जाएगा आपका तीन बटे में दो। जैसे ही तीन बटे में दो आया इसको उल्टा कर देना है। देखिए यहाँ पर क्या है, यहाँ पर है वन, वन प्लस है, यहाँ पर भी क्या है बताइए, यहाँ पर भी वन प्लस है, सब में क्या है one plus one plus one plus है। बात आई समझ में? बस क्या कर देना है, उल्टा करके मल्टीप्लाई करते जाना है, उल्टा करके मल्टी-, मल्टीप्लाई करते जाना है। देखिए यहाँ पर दो बटे में तीन था ना, उल्टा कर देंगे, सॉरी तीन बटे में दो था ना, ये दो बटे में तीन हो जाएगा। और सॉल्व करने पर क्या आएगा बताइए, ये तो आएगा आपका देखिए तीन एक तीन प्लस दो कितना होगा, पाँच बटे में तीन। बात आई समझ में? और फिर इसको उल्टा कर देंगे और यहाँ पर मल्टीप्लाई कर देंगे देखिए लास्ट में, ठीक है ना। तो मल्टीप्लाई करने, उल्टा करने पर क्या आएगा, तीन बटे में पाँच, और इसको सॉल्व करेंगे तो क्या आएगा बताइए, पाँच एक पाँच और तीन कितना होगा, आठ, आठ बटे में पाँच। तो हम लोग का उत्तर आ जाएगा क्या, आठ बटे में पाँच। इस प्रकार से यदि आप लोग सॉल्व करेंगे ना तो आप लोग का जो कैलकुलेशन है वो बहुत ही सम, कम समय में हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब लेते हैं एक दो क्वेश्चन जो Ladder Fraction के ऊपर बेस है। एकदम सिंपल सिंपल मैं बेसिक बता रहा हूँ, अभी कंसेप्ट समझा रहा हूँ, कंसेप्ट समझने के बाद में हम लोग क्वेश्चंस को डायरेक्टली करेंगे, ठीक है। अब देखिए एक सिंपल सा क्वेश्चन, ये भी प्रीवियस ईयर एग्जाम का ही है, लेकिन मैंने यहाँ पर एज ए प्रैक्टिस के रूप में आप लोगों को मतलब कंसेप्ट बताने के लिए लिया है, ठीक है। तो हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले इसको मल्टीप्लाई करेंगे। देखिए हम लोग के पास फ्रैक्शन ये one plus one by one plus one by two ये लिखा हुआ है ना, बस काम खत्म। देखिए यहाँ पर कितने भागांश से, कितने फ्रैक्शन से बोलने से, दो फ्रैक्शन से। तो हम लोग क्या करेंगे, तो हम लोग पहले इसको नीचे वाले को सॉल्व करेंगे, यानी कि जो Ladder Fraction होता है उसको हमेशा नीचे से सॉल्व किया जाता है, ठीक है ना। तो क्या होगा, देखिए दो के दो प्लस एक कितना होगा, तीन बटे में दो होगा या नहीं होगा बताइए। अब क्या करना है, देखिए यहाँ पर स्टेप टू में क्या होगा आपका वन प्लस है ना, तो देखिए इसको उल्टा कर देना और मल्टीप्लाई कर देना, किसको, दो को ऊपर, इस वाले दो को उल्टा करके, यानी कि तीन बटे में दो को उल्टा कर देंगे दो बटे में तीन, और मल्टीप्लाई कर देंगे ऊपर वाले के साथ में दो से, ठीक है ना। इसका मल्टीप्लाई इसके साथ में करना है, तो बताइए क्या होगा, ये ये आ जाएगा दो बटे में तीन। तो आंसर क्या आएगा बताइए, ये आ जाएगा आपका पाँच बटे में तीन। तो इस प्रकार से क्वेश्चन बनाया जाता है। देखिए ऑप्शन नंबर चार करेक्ट आंसर होगा इस क्वेश्चन का, ठीक है ना। चलिए एक और लेते हैं, अब जानने की कोशिश करते हैं यहाँ पर क्या है। देखिए सेकंड एग्जाम्पल में लिखा हुआ है, देखिए वन प्लस ये लिखा हुआ है आपका one plus one by one plus one by one plus one by one plus one by, देखिए one plus one by two ये आपको लिखा हुआ है, ठीक है। अब इसको सॉल्व करना है तो बस सिंपल है, कुछ भी नहीं करना है। देखिए Ladder Fraction से ना हम लोग को नीचे से ऊपर की तरफ जाना होता है। देखिए एक दो तीन चार और पाँच फ्रैक्शन है यहाँ पर, ठीक है ना। देखिए ये एक दो तीन चार पाँच, बस। अब क्या करना है कि आपको देखिए पाँच स्टेप में इसको ख़त्म करना है। एकदम सिंपल है, मैं यहाँ पर आपको एकदम स्टेप वाइज करके दिखा रहा हूँ अभी, फिर बाद में ये सब मैं लिखने वाला नहीं। तीन और यहाँ पर है मेरे पास में चार, ठीक है, और ये है मेरे पास में पाँच।
क्लियर है? चलिए अब इसको सॉल्व कैसे करते हैं, तो सबसे पहले हम लोग इसको सॉल्व करेंगे। देखिए यहाँ पर क्या है आपका, यहाँ पर है वन वन बाई टू, तो इसको हम लोग सॉल्व करेंगे तो क्या आएगा बताइए, ये आएगा आपका तीन बटे में दो, आएगा या नहीं आएगा बताइए, ठीक है ना यहाँ तक। चलिए अब हम लोग क्या करेंगे, स्टेप टू में देखिए हम लोग के पास में यहाँ पर वन प्लस करना है, यहाँ पर भी क्या करना है, वन को प्लस करना है, ठीक है ना, और यहाँ पर भी क्या करना है, वन प्लस करना है, और यहाँ पर भी क्या करना है, वन प्लस करना है। बात आई समझ में? चलिए अब हम लोग इसको सॉल्व करेंगे तो क्या आएगा, देखिए बस उल्टा करके मल्टीप्लाई कर देना, देखिए उल्टा कर देना है, दो तीन बटे में दो को दो बटे में तीन बना देंगे, देखिए दो बटे में तीन बना देंगे और मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा, देखिए यहाँ पर तीन एक तीन और दो पाँच, पाँच बटे में क्या आएगा, पाँच बटे में तीन आएगा, ठीक है, पाँच बटे में तीन आएगा। अब उल्टा करेंगे मल्टीप्लाई कर देंगे, ये तीन बटे में क्या होगा, पाँच होगा, ठीक है ना। अब फिर इसको सॉल्व करेंगे तो क्या आएगा बताइए, पाँच एक पाँच और तीन आठ बटे में क्या आएगा, पाँच आएगा। ये आठ बटे में पाँच को उल्टा करेंगे मल्टीप्लाई करने के लिए, बस उल्टा करना है मल्टीप्लाई करना है, पाँच बटे में आठ, तो आपका क्या आएगा ये बताइए, ये आएगा आपका थर्टीन बाई कितना आएगा बताइए, एट आएगा। बात आई समझ में। अब फिर इसको उल्टा कर देंगे, यानी कि यहाँ पर लिखेंगे एट बाई कितना थर्टीन और मल्टीप्लाई कर देंगे। अब इसको सॉल्व करेंगे तो कितना आएगा बताइए, सॉल्व करने पर यह आएगा आपका twenty one by thirteen, twenty one by thirteen आएगा। बात क्लियर? चलिए तो हम लोग का आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर वन। समझ में आ रहा है? चलिए लेते हैं हम लोग नेक्स्ट और एक दो एग्जाम्पल, फिर उसके बाद में हम लोग करेंगे क्वेश्चंस की तरफ, क्वेश्चंस करने की कोशिश करेंगे, ठीक है ना। तो चलिए लेते हैं नेक्स्ट एग्जाम्पल। देखिए फिर एक सिंपल सा एग्जाम्पल लिया है यहाँ पर हम लोग के पास में। सिंपल सा एग्जाम्पल क्या है, one plus one by one plus one by five, ये ना। बस क्या करना है आप लोग को, स्टेप वन और स्टेप टू को सॉल्व करना है। बहुत ही सिंपल है। देखिए क्या करेंगे हम लोग, पाँच एक पाँच और एक कितना होगा, ये छः, ये होगा आपका छः बटे में पाँच, उल्टा करेंगे और ये प्लस वन के साथ ही मल्टीप्लाई कर देंगे। देखिए फाइव बटे में सिक्स, सॉल्व करेंगे तो क्या आएगा बताइए, छः के छः पाँच कितना होगा ग्यारह, ग्यारह बटे में क्या आएगा ये छः, यानी कि इलेवन बाई सिक्स हम लोग का इसका करेक्ट उत्तर होगा। बात आई समझ में? तो ये होगा आपका इलेवन बाई सिक्स। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट और एक एग्जाम्पल लिया है मैंने यहाँ पर। देखिए ये सारे के सारे वो एग्जाम्पल है जो Ladder Fraction से पूछा जाता है। तो देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है one plus one by one plus two by three plus four by five, ये लिखा हुआ है। क्लियर है? तो हम लोग इसको कैसे सॉल्व करेंगे, फिर देखिए हम लोग को तीन स्टेप में इसको ख़त्म करना है, एक दो और तीन। क्या करना होता है, पहले इसको और इसको मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है ना, उल्टा करेंगे सॉल्व करेंगे। देखिए पाँच गुना तीन कितना होगा पंद्रह, पंद्रह प्लस चार कितना होगा ये उन्नीस, उन्नीस बटे में क्या पाँच। क्या बात क्लियर है यहाँ तक? चलिए अब क्या करेंगे, देखिए यहाँ पर वन प्लस है तो वन प्लस करेंगे, इसके साथ में देखना है ध्यान से। अब इस पाँच को ना नीचे वाले पाँच को ले जाके ऊपर वाले इससे मल्टीप्लाई करना है, तो पाँच गुना दो कितना होगा दस, दस बटे में कितना आएगा, उन्नीस। बात आई समझ में, दस बटे में उन्नीस हो गया, यानी कि टेन बाई नाइनटीन होगा, ठीक है। यदि इसको सॉल्व करेंगे ना तो आप लोग के पास में क्या आएगा, देखिए उन्नीस एक उन्नीस प्लस दस कितना होगा, twenty nine, twenty nine by क्या आएगा, nineteen, clear, twenty nine by nineteen. अब क्या करना है, फिर उल्टा कर देना और मल्टीप्लाई कर देना, और हम लोग के पास में ऊपर में क्या है वन प्लस, ठीक है ना, ऊपर में हम लोग के पास में क्या वन प्लस वन बाई, देखिए उन्नीस ऊपर जाएगा, इसके साथ में ये जो नाइनटीन है ये ऊपर जाएगा और उसके साथ में मल्टीप्लाई होगा तो ये नाइनटीन ही रहेगा, और नीचे क्या है हमारे पास में ट्वेंटी नाइन है। तो हम लोग का जो आंसर आएगा ना वो कितना आएगा, वन नाइनटीन बाई कितना है ट्वेंटी नाइन। तो देखिए अब आंसर इस फॉर्म में मिक्स फ्रैक्शंस में है या नहीं, बस वो चेक करना है। देखिए उन्नीस एक उन्नीस, उनतीस एक उनतीस प्लस उन्नीस कितना होगा फोर्टी एट, तो forty eight by twenty nine ये हम लोग का करेक्ट उत्तर हो जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हो, आप लोग एक बार देख लेना इसको रिवाइज करके यदि समझ में नहीं आ रहा है तो। बस मैंने क्या बोला कि उल्टा करना है और मल्टीप्लाई कर देना है। लेते हैं सबसे पहला क्वेश्चन हम लोग के आ, जो आपका Ladder Fraction के ऊपर बेस है, ठीक है ना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए सबसे पहला क्वेश्चन हम लोग के पास में इसको सिंप्लीफाई करने के लिए दिया है one plus one by one plus two by two plus three by one plus four by five इस प्रकार से लिखा हुआ है और इसको सॉल्व करेंगे तो देखिए सॉल्व कैसे करना है मैं आप लोग को बता दे रहा हूँ स्टेप वाइज, ठीक है ना। अब देखिए क्वेश्चन ये हम लोग के पास में, तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, हम लोग इसको सॉल्व करेंगे। बात आई समझ में। तो पाँच के पाँच और चार कितना होगा ये नौ, नौ बटे में क्या आएगा पाँच, क्लियर। चलिए अब देखिए उल्टा कर देना और मल्टीप्लाई कर देना। यहाँ पर दो प्लस है ना, दो प्लस, यहाँ पर क्या है वन, वन प्लस, यहाँ पर क्या है वन प्लस, यहाँ पर जो था मैंने सबको लिख लिया पहले ताकि आप लोग को समझाने में कोई प्रॉब्लम ना हो, ठीक है ना। अब क्या करना है, मल्टीप्लाई कर देना उल्टा करके। ओके देखिए हम लोग इस पाँच से ना, इस पाँच से इस वाले तीन को मल्टीप्लाई करेंगे तो पाँच उल्टा उल्टा करके मल्टीप्लाई करना है। देखिए पाँच गुना तीन कितना होगा पंद्रह, पंद्रह बटे में क्या होगा बताइए, पंद्रह बटे में नौ, नौ नीचे होगा। अब इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा, नौ गुना दो कितना होगा अठारह प्लस पंद्रह कितना होगा ये थर्टी थ्री। बस कैलकुलेशन सच्चा होना चाहिए, नौ दूनी अठारह प्लस पंद्रह तैंतीस, तैंतीस बटे में नौ। बात क्लियर है यहाँ तक। चलिए अब फिर क्या करेंगे, नौ को ऊपर ले जाके इसके साथ ही इस वाले दो के साथ ही मल्टीप्लाई कर देंगे। देखिए नौ उल्टा करके मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है। नौ गुना दो कितना होगा अठारह, अठारह बटे में कितना होगा तैंतीस। अब देखिए ये तैंतीस इंटू एक कितना होगा तैंतीस, तैंतीस प्लस अठारह कितना होगा ये आपका आएगा fifty one by thirty three. बात क्लियर है। यदि इसको कैंसिल करोगे ना तो देखिए कैंसिल हो रहा है तो कैंसिल कर सकते हैं आप लोग, ये आ जाएगा थर्ट थ्री इंटू सेवनटीन Fifty one and three into eleven कितना होगा, थर्टी थ्री। बात क्लियर। चलिए अब हम लोग फिर इसको उल्टा करेंगे, किसको, इस इलेवन को उल्टा करेंगे और इस वन के साथ में मल्टीप्लाई कर देंगे, सबसे ऊपर वाला जो वन है ना उसके साथ में। तो इलेवन इंटू वन कितना होगा, इलेवन बाई नीचे क्या आएगा सेवनटीन। बात क्लियर। तो चलिए हम लोग का आंसर आ गया। हम लोग के पास में क्या बचा है बताइए, वन प्लस, ये देखिए हम लोग का आंसर आ गया वन इलेवन बाई सेवनटीन। तो ये हम लोग का उत्तर हो जाएगा, क्योंकि ये हम लोग की, हम लोग की, हम लोग का जो रिजल्ट निकला था वो क्या निकला था, one plus eleven by seventeen. या तो हम लोग इसको ऐसे लिखेंगे या तो हम लोग इसको ट्वेंटी एट बाई सेवनटीन लिखेंगे, बात एक ही है। ट्वेंटी एट बाई सेवनटीन लिखिए तो भी बात क्या है, सेम ही है। तो आप लोग का जो आंसर आएगा वो क्या आएगा, वन इलेवन बाई सेवनटीन, ये होगा आपका करेक्ट आंसर। चलिए लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर टू को देखिए। क्वेश्चन नंबर टू भी one plus two by three, one plus, one plus three by one plus four by five ये हम लोग के पास में लिखा हुआ है, ठीक है। तो आप लोग इस क्वेश्चन को देखिए और एक बार सॉल्व करने की कोशिश कीजिए खुद से। देखिए, देखिए मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है तीन स्टेप। चलिए मैं आपको दिखाता हूँ कि स्टेप वाइज स्टेप वन में क्या करना होता है। सबसे पहले आप लोग को नीचे वाले को सॉल्व करना होता है। तो सॉल्व करेंगे तो ये क्या आएगा बताइए, ये आएगा आपका नौ बटे में पाँच, ठीक है ना, नाइन बाई फाइव आएगा। अब आपको क्या करना होता है कि आपको ना उल्टा करके मल्टीप्लाई कर देना है। देखिए यहाँ वन प्लस है ना, चलिए अब इस वाले पाँच से ना इसको मल्टीप्लाई कर देना है तीन को, तो कितना आएगा, पाँच गुना तीन पंद्रह, ठीक है, बटे में कितना है नौ है। तो अब देखिए ये तो हो गया। अब सेकेंड स्टेप में देखिए नौ इंटू एक नौ प्लस पंद्रह कितना होगा, ये आपका चौबीस, चौबीस बटे में कितना आएगा नौ, ठीक है ना। तो देखिए अब इसको भी कैंसिल कर सकते हैं ना हम लोग तीन से, तो तीन गुना तीन नौ, तीन गुना आठ, तो आठ बटे में क्या आएगा, ये आठ बटे में तीन आएगा। देखिए मैं यहाँ पर थोड़ा डीपली करके दिखा रहा हूँ, थोड़ा अच्छे से करके दिखा रहा हूँ, तो आप लोगों को सारी चीज़ें अच्छी तरह से समझ में आ जाएगा। देखिए अब यहाँ पर हम लोग लास्ट स्टेप क्या करना है कि वन प्लस करना है, ठीक है ना, वन प्लस करना है। अब जो एट बाई थ्री है ना, थ्री तो नीचे है, अब ऊपर ले जाके मल्टीप्लाई करना है किसके साथ में, इस वाले दो के साथ में। बात आई समझ में। तो तीन जाके ऊपर मल्टीप्लाई करेगा तो तीन गुना दो कितना होगा, छः, छः बटे में क्या आएगा आठ। तो देखिए ये कैंसिल होगा ना दो से, तो दो तिया छः, दो चारे आठ। तो हम लोग के पास में क्या आया, हम लोग के पास में बचा है देखिए one one three by four. या तो हम लोग इसको लिखेंगे चार एक चार प्लस तीन सात बटे में चार लिखेंगे, या तो इसको लिखेंगे वन थ्री बाई फोर। तो दोनों का मतलब क्या है, सेम। तो वन थ्री बाई फोर या सेवन बाई फोर हम लोग का करेक्ट आंसर होगा। चलिए लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, आप लोग देख लेना एक बार अच्छी तरीके से, ठीक है ना। तो चलिए अब इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। देखिए one divided by three plus one by two minus one by seven by nine plus seven, यहाँ पर देखिए सेवनटीन बाई ट्वेंटी को भी ऐड करना है, ये थोड़ा सा डिफरेंट है क्वेश्चन, चलिए देखते हैं, लेकिन आसान है, ऐसा नहीं कि नहीं कर सकते, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग इसको सॉल्व करने की कोशिश करते हैं कि ये जो है ना, इसको सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। तो इसको कैसे सॉल्व करेंगे देखना है, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग इसको सॉल्व करेंगे, देखिए उल्टा करेंगे और मल्टीप्लाई कर देंगे, बात आई समझ में। तो देखिए उल्टा करेंगे तो क्या होगा ये बताइए, हम लोग के पास में दो होगा माइनस, ठीक है, नौ ऊपर जाएगा, ये देखिए नाइन तो ऊपर जाके वन के साथ में मल्टीप्लाई होगा तो ये आ जाएगा आपका नाइन बाई सेवन। बात क्लियर है यहाँ तक। अब देखिए इसको सॉल्व करेंगे तो क्या आएगा, सात दूनी चौदह माइनस नौ कितना होगा, ये पाँच, पाँच बटे में क्या आएगा, सात होगा। बात क्लियर। चलिए यहाँ तक तो एक काम खत्म हो गया। अब हम लोग को करना है, ये देखिए हम लोग को क्या करना है, थ्री करना है, थ्री प्लस करना है किसके साथ में, ठीक है। तो थ्री प्लस करना है, सात को ऊपर ले जाके मल्टीप्लाई कर देंगे, देखिए किसके साथ में, वन के साथ में, बात आई समझ में। तो सात गुना एक सात बटे में क्या होगा, नीचे पाँच होगा। बस उल्टा करना है, मल्टीप्लाई कर देना, उल्टा करना है, मल्टीप्लाई कर देना है। बताइए कितना आएगा, ये तो सिंपल है ना, पाँच गुना तीन पंद्रह, पंद्रह प्लस सात कितना होगा, बाईस, बाईस बटे में कितना आएगा, पाँच आएगा। बात क्लियर है। चलिए फिर अब देखिए यहाँ पर तो प्लस नहीं है, अब हम लोग क्या करेंगे, जस्ट इसको उल्टा कर देंगे। देखिए अब हमारे पास में प्लस नहीं है तो हम लोग को जोड़ने की जरूरत नहीं है, बस हम लोग उल्टा करके लिख देंगे यहाँ पर क्या, पाँच बटे में बाईस। जो रिजल्ट आया इसको सॉल्व करने पर वो कितना आया, पाँच बटे में बाईस। बात आई समझ में, ये कितना आया, पाँच बटे में बाईस, ठीक है। तो अब ऊपर जाके देखते हैं, बाईस बटे में पाँच था, इसको रेसिप्रोकल किया तो पाँच बटे में बाईस हो गया। तो हम लोग के पास में कितना आया, हम लोग के पास में आया देखिए सॉल्व करने पर पाँच बटे में बाईस आया। और इसको जोड़ना है किसके साथ में, सेवनटीन बाई ट्वेंटी टू के साथ में जोड़ना है। अब जोड़ेंगे तो क्या आएगा बताइए, एलसीएम तो आएगा ट्वेंटी टू ही, और इसको और इसको जोड़ने पर क्या आएगा बताइए, ये भी तो बाईस ही आएगा ना। तो एस आंसर क्या आएगा इस क्वेश्चन का, एक आएगा। तो इस प्रकार से हम लोग किसी भी क्वेश्चन को कर देते हैं। बात आई समझ में। तो चलिए आप लोग को समझ में आ रहा होगा। तो बस आप लोग को क्या करना होता है, उल्टा करके मल्टीप्लाई करना होता है। चलिए एक और क्वेश्चन लेते हैं। देखिए क्वेश्चन बहुत ही बढ़िया है, जो प्रीवियस ईयर एग्जाम में पूछा जा चुका है, ठीक है ना। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट इस प्रकार के क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है। क्वेश्चन नंबर चार को देखते हैं, लेते हैं अब इस क्वेश्चन को भी ठीक उसी प्रकार से करने की कोशिश करेंगे। देखिए स्टेप वाइज हम लोग करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले नीचे से जाते हैं हम लोग। देखिए बस यहाँ पर तो बहुत सिंपल हो गया, सब वन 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 है, कुछ करने की जरूरत नहीं, उल्टा कर देना, मल्टीप्लाई कर देना। देखिए ये आ जाएगा आपका क्या, तीन बटे में दो है या नहीं बताइए, तीन बटे में क्या आएगा, ये दो आएगा, ठीक है। उल्टा कर देना, देखिए यहाँ पर वन है ना, प्लस करना है, ऊपर ले जाएंगे दो को, कुछ करने की जरूरत नहीं, सीधा सीधा करना है। देखिए ये आ जाएगा आपका क्या, पाँच बटे में तीन। अब देखिए यहाँ पर प्लस वन है, उल्टा करके मल्टीप्लाई कर देना है, तीन बटे में क्या होगा, ये पाँच होगा। आएगा क्या बताइए, तो आपका उत्तर होगा सर ये आठ बटे में क्या आएगा, पाँच आएगा। फिर प्लस है यहाँ पर वन, ठीक है, पाँच बटे में क्या करेंगे, आठ करेंगे, पाँच बटे में आठ से मल्टीप्लाई कर देंगे तो फाइनली जो उत्तर आएगा वो क्या आएगा बताइए, ये आ जाएगा आपका तेरह बटे में आठ। बात क्लियर है यहाँ तक। चलिए अब अब हम लोग को क्या करना है, देखिए बहुत ही सिंपल था, एकदम कुछ भी नहीं करना, जस्ट उल्टा करके मल्टीप्लाई कर, कर देना है। कितना आया, तेरह बटे में, तेरह बटे में आया है आठ, तेरह बटे में आठ आया ना। अब इसको क्या करना है, देखिए यहाँ पर लगा देना है। एक्स का मान तो हम लोग के पास में आया thirteen by thirteen by eight आया, ये एक्स का मान है, ठीक है ना। अब यहाँ पर लग देना है, देखिए टू इंटू एक्स, एक्स का मतलब है थर्टीन बाई एट और प्लस कर देना है किसके साथ में, सेवन बाई फोर के साथ में। तो देखिए इसको और इसको कैंसिल करने पर चार बढ़ जाएगा और एलसीएम तो इसका चार ही रहेगा ना, चार ही रहेगा एलसीएम। और देखिए तेरह और सात को जोड़ने पर कितना आएगा बीस, और चार से बीस को भाग करने पर कितनी बार जाएगा ये पाँच बार। थोड़ा कैलकुलेशन फास्ट करना है आप लोगों को, बात आई समझ में। चलिए लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पाँच को लेते हैं। क्वेश्चन नंबर पाँच में देखिए फिर उसी टाइप का क्वेश्चन है, बस थोड़ा सा डिफरेंस है, डिफरेंट दोनों में, क्योंकि यहाँ पर डिवाइड है वहाँ पर जोड़ने के लिए दिया था, उसी टाइप का क्वेश्चन है सेम। देखिए क्वेश्चन नंबर पाँच को सॉल्व करते, आप लोग एक बार देख लेना क्वेश्चन नंबर पाँच को ध्यान से। तो क्वेश्चन नंबर पाँच में सिंप्लीफाई करने के लिए बोला है हम लोग को, चलिए क्वेश्चन नंबर पाँच को भी सॉल्व कर देते हैं। देखिए यही है ना क्वेश्चन, बहुत सिंपल है, बस क्या करना है ना पता है ना आप लोग को। तो step one, step two, step three क्या क्या करना है आप लोग को पता ही है। देखिए मैं यहाँ पर करके दिखा देता हूँ, लेकिन मेरे करने से पहले आप लोग एक बार खुद से कीजिए कि आप लोग से हो रहा है या नहीं। बस क्या करना है, चार एक चार प्लस एक कितना होगा ये पाँच, पाँच बटे में क्या आएगा चार, उल्टा कर देना। ये देखिए यहाँ पर तीन है ना, उल्टा करके मल्टीप्लाई कर देना, ऊपर तो वन है तो चार गुना एक कितना होगा चार, चार बटे में क्या आएगा यहाँ पर पाँच। बात आई समझ में। अब इन दोनों को मल्टी सॉल्व करेंगे, सिंप्लीफाई करेंगे तो कितना आएगा बताइए। इसको सिंप्लीफाई करने पर यह आ जाएगा आपका नाइनटीन बाई फाइव। बात क्लियर है ना, उन्नीस बटे पाँच आएगा। अब फिर यहाँ पर देखिए यहाँ पर कितना है दो, दो प्लस करेंगे, उल्टा करके मल्टीप्लाई कर देंगे, क्या जाएगा ऊपर कौन जाएगा, ऊपर जाएगा आपका पाँच, नीचे कौन आएगा नाइनटीन आएगा, ठीक है। इसको सॉल्व करेंगे तो ये कितना आएगा देखिए नाइनटीन टू जो थर्टी एट प्लस फाइव कितना होगा ये फोर्टी थ्री, डिवाइडेड बाई कितना है नाइनटीन है। अब देखिए यहाँ पर ना हम लोग के पास में यहाँ तक तो काम खत्म हो गया, देखिए प्लस टू तक तो काम खत्म हो गया। अब क्या करना है, जस्ट उल्टा करते ना यहाँ पर हम लोग के पास में देखिए वन बाई वन भी तो है ना, अब उल्टा कर देंगे बस, तो ये आ जाएगा नाइनटीन बाई कितना फोर्टी थ्री। यहाँ से मुझको कितना मिला नाइनटीन बाई फोर्टी थ्री। अब क्वेश्चन बोल रहा है कि ये जो नाइनटीन बाई फोर्टी थ्री है ना, यहाँ पर देखिए नाइनटीन बाई फोर्टी थ्री को डिवाइड करना है किससे, नाइनटीन बाई फोर्टी थ्री से डिवाइड करना है, यानी कि सेम नंबर को सेम नंबर से डिवाइड करना है। तो पता ही हम लोग को एक को एक से डिवाइड करने पर कितना आता है एक, दो को दो से डिवाइड करने पर कितना आता है दो। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा, एक होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर छः में देखिए बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, कुछ करने की जरूरत नहीं है, तो आप लोग सीधा दिमाग दिमाग में भी कर सकते हैं। देखिए अब देखिए इसको क्या करना होता है, थ्री वन जो थ्री माइनस टू कितना होगा वन, वन बाई थ्री। बात क्लियर, उल्टा करके मल्टीप्लाई कर देंगे। देखिए थ्री प्लस थ्री को ऊपर ले जाएंगे, थ्री के साथ में मल्टीप्लाई करेंगे तो ये थ्री इंटू थ्री कितना होगा, नाइन, नाइन बाई कितना होगा, ऊपर तो वन है ना, सॉरी यहाँ से क्या आया, बारह आया, ठीक है, बारह आ गया। अब देखिए यहाँ तक तो काम ही ख़त्म, अब बचा ऊपर में पाँच है और नीचे क्या हम लोग के पास में बारह, तो पाँच बटे में क्या होगा, क्वेश्चन का आंसर बारह होगा। कितना सिंपल क्वेश्चन था बताइए। अब ऐसा क्वेश्चन एग्जाम में आता है। देखिए नेक्स्ट, क्लियर है ना। चलिए क्वेश्चन नंबर लेते हैं सात। क्वेश्चन नंबर सात में लिखा हुआ है, देखिए ये बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है, ऐसा क्वेश्चन एग्जाम में आता है। Two is equal to x plus one by one, one plus one by three plus one by four, ये लिखा हुआ है हम लोग को। चलिए सॉल्व करके देखते हैं, इसको सिंप्लीफाई करके देखते हैं। खुद से एक बार कोशिश कीजिए, नहीं हो रहा है तो फिर आप लोग को सॉल्यूशन देखना है, ठीक है ना। चलिए ये रहा हम लोग के पास में क्वेश्चन, थोड़ी देर के लिए मैं इसको मिटा देता हूँ यहाँ से। चलिए ये देखिए, तो सबसे पहले हम लोग इसको सॉल्व करेंगे, ठीक है ना। तो इसको सॉल्व करने पर कितना आएगा बताइए, ये आएगा आपका थर्टीन, थर्टीन बाई क्या फोर। बात क्लियर है ना यहाँ तक। स्टेप टू देखिए, यहाँ पर प्लस वन है, बस उल्टा करके मल्टीप्लाई कर देना है। देखिए चार ऊपर जाएगा तो नीचे कौन आएगा, तेरह, यानी कि ये आ जाएगा। देखिए सेवनटीन बाई कितना आएगा ये थर्टीन है या नहीं। अब देखिए यहाँ पर हम लोग के पास में एक्स, एक्स है, प्लस एक्स करना है तो थर्टीन ऊपर जाएगा ना, अब थर्टीन बाई क्या होगा, सेवनटीन होगा। बात क्लियर है। तो हम लोग के पास में ये रिजल्ट मिला फाइनली, क्लियर। अब ये बराबर यहाँ पर दिया है दो, देखिए ये जो दिया है ना हम लोग के पास में एक्स प्लस थर्टीन बाई जो सेवनटीन है ना, ये किसके बराबर दिया हुआ है, ये दिया है आपका दो के बराबर, ठीक है ना। अब इसको इधर लाएंगे तो देखिए क्या होगा, एकदम x is एकदम सिंपल है, ठीक है ना। इसको ये दो माइनस ये क्या होगा बताइए, तेरह बटे में सत्रह, ठीक है। सिंप्लीफाई करना है कि सत्रह दूनी चौंतीस, चौंतीस माइनस तेरह क्या होगा, ये इक्कीस, इक्कीस बटे में क्या आएगा सत्रह। तो क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर होगा वो ट्वेंटी वन बाई सेवनटीन होगा। चलिए देखते हैं twenty one by seventeen option number दो में लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर आठ। क्वेश्चन नंबर आठ में क्या लिखा हुआ है देखिए, तो ये और स्टैंडर्ड क्वेश्चन है, बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है। आप लोग को क्या करना होता है, सबसे पहले इस वाले फ्रैक्शंस को सॉल्व करना होता है, ठीक है। चलिए इसको सॉल्व कर देते हैं यहीं पर। हाँ, तो इसको सॉल्व करने पर क्या आएगा बताइए, तो देखिए सर ये लिखा हुआ है ये टू बाई वन प्लस, ठीक है ना, one by one minus one by two ये लिखा हुआ है। अब इसको सॉल्व करने के लिए कुछ समस्या होनी चाहिए, नहीं होनी चाहिए। देखिए इसको सॉल्व करेंगे तो ये क्या आएगा, एक बटे में दो आएगा, ठीक है ना, एक बटे में दो आया। बस यहाँ पर क्या है, प्लस है वन, इसको उल्टा करेंगे मल्टीप्लाई करते हैं, देखिए दो ऊपर जाएगा और एक नीचे आएगा तो ये कितना आएगा बताइए, ये तो आएगा आपका तीन, कितना आएगा तीन। अब ऊपर में दो है तो हम लोग के पास में फाइनली यहाँ पर क्या बचा बोलने से सर, यहाँ पर बचा दो बटे में तीन, क्या बचा दो बटे में तीन। बात क्लियर है ना। अब इसको सॉल्व करेंगे, देखिए इसको सॉल्व करेंगे तो हम लोग के पास में देखिए क्या है, सबसे ऊपर में तीन है, ठीक है ना, ऊपर में तीन, और नीचे हम लोग को क्या करना है फाइव बाई सिक्स, Five by six of three by two. Divide करना है इसको किससे, देखिए डिवाइड करना है चार एक चार प्लस एक कितना होगा, ये पाँच बटे में चार से डिवाइड करना है। यहाँ से तो रिजल्ट मिल गया हम लोग को टू बाई थ्री, ठीक है। अब यहाँ से क्या मिलेगा और दोनों को मल्टीप्लाई कर देंगे, देखिए क्या आएगा, सिंपल है, कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। देखिए सबसे पहले ऑफ को सॉल्व करना है, ठीक है। तो ये तीन से कितनी बार जाएगा, ये दो बार जाएगा। तो यहाँ पर जो हम लोग का रिजल्ट आएगा वो देखिए तीन बटे में कितना आया, देखिए सॉल्व कीजिए तो ये आएगा आपका पाँच गुना एक पाँच, पाँच बटे में क्या है दो गुनी दो चार। और एक चीज़ ये डिवाइड है ना, इसको मल्टीप्लाई में चेंज कर देंगे अब, तो ये चार ऊपर जाएगा और पाँच कहाँ आएगा, नीचे आएगा। बात क्लियर। तो चार से चार खत्म, पाँच से पाँच खत्म, तो हम लोग का इसका जो, जो सिंप्लीफाई करने पर जो वैल्यू मिला वो मिला आपको तीन। बात आई समझ में। तो चलिए अब हम लोग के पास में क्या हो गया, रिजल्ट तो हम लोग को मिल गया कि एक तो है आपका दो और एक है आपके पास में, सॉरी एक तो है आपका तीन, दूसरा है दो बटे में तीन, ठीक है ना। तो हम लोग को मल्टीप्लाई कर किसको करना है, तीन और दो बटे में तीन को मल्टीप्लाई करना है। तीन और तीन तो कैंसिल हो जाएगा, बचेगा क्या आंसर दो। बात क्लियर। तो हम लोग का जो करेक्ट आंसर होगा वो क्या होगा, दो होगा। चलिए बढ़ते आगे, लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नाइन को देखिए, फिर उसी टाइप का क्वेश्चन से। अब इसको भी हम लोग इजीली कर देंगे। देखिए लिखा हुआ है क्या, one plus one plus four by, देखिए हाँ एकदम सिंपल है, two plus three by five minus one by two, ये लिखा हुआ है ना। तो सबसे पहले हम लोग इसी को ही सॉल्व करेंगे। देखिए एकदम सिंपल है, कुछ करने की जरूरत नहीं है, एकदम दिमाग में कर सकते हो आप लोग चाहो तो। देखिए यहाँ पर क्या हो, पाँच दूनी दस माइनस से कितना होगा, ये नौ बटे में तो ही होगा, होगा या नहीं। देखिए अब यहाँ पर तो टू प्लस है ना, कर देंगे। देखिए टू को ऊपर लेके जाएंगे इस टू वाले टू को और मल्टीप्लाई कर देंगे तीन के साथ में, तो दो तिया कितना होगा छः, छः बटे में कितना आएगा नौ। बात क्लियर। क्या इसको कैंसिल कर सकते हैं हम लोग? यस, तीन से तीन दूनी छः, तीन तिया कितना होगा नौ। बताइए समझ में। तो चलिए इसको सॉल्व करते हैं तो कितना आएगा, देखिए ये आ जाएगा तीन दूनी छः प्लस दो कितना होगा, ये आठ बटे में तीन, आठ बटे में तीन आएगा, ठीक है ना। अब क्या करेंगे, देखिए हम लोग के पास में बचा हुआ है, यहाँ तक तो काम खत्म हो गया। अब तीन को लेके जाएंगे और मल्टीप्लाई करेंगे चार के साथ में। हम लोग के पास में ये बचा हुआ है, देखिए वन प्लस तीन गुना चार कितना होगा बारह, और नीचे कितना है आठ है, ठीक है। इसको सॉल्व कीजिए तो कितना आएगा, देखिए चार से तीन बार, चार से कितनी बार दो बार। तो हम लोग के पास में फाइनली क्या आया, हम लोग के पास में आया finally one three by two, जिसका मतलब क्या होता है बताइए। देखिए इसका मतलब तो सिंपल है, दो एक दो और तीन कितना होगा पाँच बटे में दो, ये तो हर कोई बोल पाएगा, लेकिन आंसर तो ये नहीं है हम लोग के पास में। हम लोग से बोल रहा है माइनस क्या करना है, देखिए ये तो फाइव बाई टू तो है ही हम लोग के पास में, ये यानी, और माइनस किसको करना है, देखिए माइनस करना है। अब देखिए ये जो है ना दो से यदि मैं दस को भाग कर दूँ तो ये कितनी बार जाएगा पाँच बार, तो यहाँ पर भी क्या आया माइनस फाइव बाई टू ही आया, ठीक है। देखिए फाइव बाई टू से फाइव बाई टू को घटाना है तो क्या आएगा बताइए, जीरो आएगा ना। तो कितना सिंपल क्वेश्चन था देखिए।
बात आई समझ में? बस आप लोग को उल्टा करना होता है और जोड़ देना होता है चीज़ों को। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर टेन। बहुत ही स्टैंडर्ड क्वेश्चन है। देखिए क्वेश्चन नंबर टेन में देखिए लिखा हुआ है क्या, एक बार मैं क्वेश्चन को आप लोग को जूम करके दिखा देता हूँ। क्वेश्चन इस प्रकार से दिया गया हम लोग को, देखिए, ठीक है, one plus one by ten plus one by, one by ten ये लिखा हुआ है और ये दो बार लिखा हुआ है इस प्रकार से। यहाँ पर भी देखिए माइनस लिखा हुआ, माइनस साइन है बीच में, यहाँ पर भी दो बार लिखा हुआ है और इसको डिवाइड किससे करना है, इससे करना है, ठीक है। तो चलिए इस टाइप के क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करते हैं देखते हैं। तो मैंने क्या बोला कि आप लोगों को सबसे पहले मान लेते हैं कि ना ये वाला जो है ना, ये इसको मैंने मान लिया ए, इसको भी मैंने क्या मान लिया ए, ये आइडेंटिटी है, आइडेंटिटी के ऊपर बेस क्वेश्चन है ये, ठीक है। तो आइडेंटिटी के ऊपर बेस क्वेश्चंस को हम लोग कैसे सॉल्व करते हैं, चलो देखते हैं कि ये कौन सा आइडेंटिटी है यहाँ पर, ठीक है ना। फार्मूला बेस्ड क्वेश्चन हम लोग बोल सकते हैं इसको। तो मान लेते हैं कि ये वाला ए और इसको भी मैंने ए मान लिया क्योंकि दोनों ही क्या है सेम है। और ये देखिए यहाँ पर माइनस है ना, तो इसको मान लेते हैं ये बी है, तो ये भी क्या होगा आपका बी होगा, ठीक है। तो यहाँ से देखिए मुझको क्या मिला कि ये ए इंटू ए क्या मिला, यहाँ से मिला मुझको ए स्क्वायर, ठीक है। अब देखिए यहाँ से क्या मिलेगा मुझको B into B minus B square, ठीक है, डिवाइडेड बाई, डिवाइड करना है ना, किससे डिवाइड करना है, ये तो है हमारा ए, ये ए है और ये क्या है बी है, तो ए प्लस बी से डिवाइड करना है। चलिए जिसको ये आइडेंटिटी आता होगा वो तो आसानी से क्वेश्चंस को कर देगा। बताइए A square minus B square का मतलब क्या होता है, A square minus B square का मतलब होता है ए माइनस बी, ठीक है, और होता है इंटू ए प्लस बी, ये होता है आपका आइडेंटिटी किसका, A square minus B square. और उसको किससे भाग करना है, इसको भाग करना है ए प्लस बी से भाग करना है। देखिए नीचे क्या है प्लस है, तो ए प्लस बी से ए प्लस बी कैंसिल हो गया, बचा हम लोग के पास में क्या ए माइनस बी, हम लोग के पास में बचा है केवल ए माइनस बी। अब हम लोग क्या करेंगे, देखिए हम लोग वैल्यू लगा देंगे, यहाँ पर वैल्यू रख देंगे। देखिए ए का मतलब क्या है, अब ए को लिखेंगे, ए का मतलब है आपका, देखिए ए का मतलब है क्या, ए का मतलब है आपका one plus one by ten plus one by ten, ठीक है ना, सेम वही है ना, देखिए ये। और इसको माइनस किसके साथ में करना है, किसको माइनस कर देना है, देखिए इससे, इससे माइनस करना है आपको one minus one by ten plus one by ten को माइनस कर देना है, ठीक है। अब देखिए इसको सॉल्व करते हैं तो वही same to same ladder fraction बन गया दोबारा से। अब Ladder Fraction को सॉल्व करना तो आसान है, सबसे पहले हम लोग इसको सॉल्व करेंगे, देखिए इसको सॉल्व करेंगे, ठीक है ना, इसको सॉल्व करेंगे तो ये कितना आएगा बताइए, ये तो आएगा सर सिंपल है, देखिए ये तो वन है ना, यहाँ पर वन प्लस देखिए दस गुना दस एक सौ प्लस एक कितना होगा, ये एक सौ एक होगा। ये तो आएगा आपका कितना आएगा बोलने से सर, ये आएगा one hundred one divided by कितना टेन। इसको सॉल्व करने पर उल्टा करके मल्टीप्लाई कर देंगे तो दस ऊपर जाएगा, नीचे आएगा वन हंड्रेड वन, ठीक है ना। सेम इधर में देखिए माइनस है, इसको भी क्या करेंगे, यहाँ पर भी तो सेम आएगा ना, क्योंकि ये और ये तो सेम ही है, देखिए, ठीक है। तो यहाँ पर ये वन है माइनस है, लेकिन यहाँ पर अब ये जो दस है ना ये ऊपर जाएगा और नीचे आएगा क्या, वन हंड्रेड वन। बात क्लियर। अब चाहो तो आप लोग इसको ब्रेक करके यहीं पर भी कैंसिल कर सकते हो, ठीक है। अब देखिए अब हम लोग इसको कैसे सॉल्व करेंगे तो बताइए, सॉल्व करना तो आसान हो गया ना। यदि मैं इसको यहाँ से ब्रेक कर दूँ, देखिए इसको ब्रैकेट को यहाँ से हटा दूँ तो ये आ जाएगा आपका वन प्लस, ये देखिए ये टेन बाई क्या होगा, वन हंड्रेड वन होगा। माइनस करेंगे, माइनस को मतलब ब्रैकेट को ओपन करेंगे तो क्या होगा, देखिए ये माइनस होगा और ये माइनस और ये माइनस क्या होगा, प्लस टेन बाई क्या होगा, वन हंड्रेड वन होगा, ठीक है ना। ये वन हंड्रेड वन है। चलिए अब इसको और इसको तो कैंसिल कर देंगे हम लोग, क्योंकि प्लस माइनस है तो कैंसिल हो जाएगा। और देखिए ये दोनों ही सेम है और दोनों को जोड़ देंगे हम लोग तो क्या आएगा, दस प्लस दस कितना आएगा, बीस, और नीचे क्या होगा बताइए, वन हंड्रेड वन। बात आई समझ में? तो हम लोग का जो करेक्ट आंसर होगा इस क्वेश्चन को बीस बटे में एक सौ एक होगा। आप लोग इसको एक बार एक डिटेल में देख लेना कि क्वेश्चन बनाया जाता है यहाँ से, ये फेवरेट है, एग्जाम में बहुत बार पूछा भी गया है ये क्वेश्चन, ठीक है ना। तो पूछा जा सकता है आगे भी इस टाइप के क्वेश्चंस। तो चलिए बढ़ते आगे, लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। आप लोग एक बार वीडियो को पॉज करके देख लेना यदि समझ में नहीं आ रहा हो तो, ठीक है ना। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन को लिखा हुआ है क्या। क्वेश्चन नंबर इलेवन भी सिंपल है, बस आप लोग को क्या करना होता है, देखिए उल्टा करके मल्टीप्लाई कर देना है। यहाँ पर इसको देखिए, केवल इसको देखिए तो इसका जो सिंप्लीफाई करने पर जो वैल्यू आएगा वो क्या आएगा, देखिए पाँच को ऊपर ले जाके वन के साथ ही मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पर होगा तीन प्लस पाँच जाएगा तो पाँच बटे में कितना आएगा ये तीन, तो आ जाएगा आंसर देखिए तीन तीन नौ पंच नौ और पाँच कितना होगा चौदह, चौदह बटे में कितना आएगा तीन आएगा। क्या यहाँ तक बात क्लियर है? अब क्या करना है, बस उल्टा करके चौदह बटे में जो तीन आया ना यहाँ पर उल्टा करके मल्टीप्लाई कर देना है। देखिए मैंने यहाँ पर शायद नीचे क्वेश्चन लिया हुआ है ना, इसका नहीं लिया है। चलिए अब देखिए हम लोग को क्या करना होता है, उल्टा करके मल्टीप्लाई कर देना होता है। हम लोग के पास में क्या पाँच है प्लस कितना होगा तीन, तो ऊपर जाके तीन के साथ ही मल्टीप्लाई होगा तो तीन गुना तीन कितना होगा नौ, नौ बटे में नीचे कितना होगा चौदह। बात आई समझ में? इस वाले तीन से मैंने ऊपर ले जाके मल्टीप्लाई कर दिया तो तीन गुना तीन नौ, नौ बटे में चौदह, तो ये चौदह गुना पाँच सत्तर, सत्तर और नौ कितना होगा उनासी, या तो सेवेंटी नाइन हम लोग बोलते हैं इंग्लिश में इसको, सेवेंटी नाइन बाई फोर्टीन हो जाएगा। बात क्लियर? तो देखिए नीचे से हम लोग को कितना मिला, नीचे से मिला seventy nine by fourteen, clear है ना। अब ऊपर से कितना मिला, ऊपर से भी तो वही मिल रहा है ना, पाँच नौ बटे में चौदह। देखिए यहाँ पर भी पाँच नौ बटे में चौदह, ऊपर से भी पाँच नौ बटे में चौदह, दोनों को सॉल्व करेंगे तो कितना आएगा एक सौ आएगा। यानी कि जो ऊपर है ना उसमें कितना है, ये भी आपका है सेवेंटी नाइन बाई कितना फोर्टीन है, ठीक है ना। चौदह पंचे सत्तर और नौ उनासी, और इसको डिवाइड करना है, किससे डिवाइड करना है बताइए, सेवेंटी नाइन बाई फोर्टीन से डिवाइड करना है। तो सेम नंबर से सेम नंबर्स को डिवाइड करने पर कितना आएगा, एक आएगा। ये कितना आसान है बताइए आप लोग खुद। अब देखिए क्वेश्चन नंबर बारह में देखिए क्या लिखा हुआ है। क्वेश्चन नंबर बारह भी सेम इसी टाइप का है, एक बार सॉल्व करके देखते हैं। तो हम लोग सॉल्व यहाँ से करेंगे सबसे पहले, ठीक है ना, नीचे से सॉल्व करेंगे और ऊपर सॉल्व करते हुए जाएंगे। चलिए मैं आप लोग को दिखा देता हूँ सॉल्व करके यहाँ पर नीचे।
चलो यहीं पर सॉल्व कर देते हैं, ठीक है। ये तीन गुना तीन नौ, नौ प्लस दो कितना होगा, इलेवन। तो देखिए मैंने इसको सॉल्व किया सबसे पहले, अभी मैं इसको सॉल्व करूंगा फिर, तो तीन गुना तीन नौ प्लस दो कितना होगा, इलेवन, इलेवन बाई कितना, थ्री। बात क्लियर। चलिए उल्टा करेंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे तो हम लोग के पास में यहाँ पर है तीन, इस वाले थ्री को ले जाके मल्टीप्लाई कर देंगे इस वाले दो के साथ में, ठीक है ना। तो कितना आएगा, तीन गुना दो छः, छः बटे में कितना होगा, इलेवन होगा। क्लियर है। अब देखिए इसको सॉल्व करेंगे तो ग्यारह गुना तीन तैंतीस, तैंतीस और छः कितना आएगा, ये उनतालीस आएगा, और उनतालीस बटे में क्या है, ग्यारह है। बात क्लियर है। तो देखिए यहाँ तक का जो काम था ना वो हम लोगों ने ख़त्म कर लिया। अब हम लोग को क्या करना है, फिर दो के साथ में दो प्लस जो है ना इस इलेवन को ऊपर ले जाके इस टू के साथ में मल्टीप्लाई करना है। देखिए जिसको मैं यहाँ पर रेट कर रहा हूँ, ठीक है, इस टू के साथ में मल्टीप्लाई करना है क्योंकि उल्टा करके मल्टीप्लाई कर देना होता है इसको। तो इलेवन इंटू टू कितना होगा, ट्वेंटी टू, डिवाइडेड बाई कितना है, थर्टी नाइन। क्या बात क्लियर है यहाँ तक? चलिए यहाँ तक तो काम खत्म हो गया। देखिए अब क्या करना है, इन दोनों को मल्टीप्लाई करना है सबसे पहले। तो उनचालीस इंटू दो कितना होगा, सेवेंटी एट, कितना आएगा ये, सेवेंटी एट। सेवेंटी एट और ट्वेंटी टू को जोड़ने पर कितना होगा, हंड्रेड, और हंड्रेड बाई क्या आएगा ये, थर्टी नाइन। अब देखिए ये जो हंड्रेड बाई थर्टी नाइन है ना, इसको क्या करना है बताइए, इसको मल्टीप्लाई करना है किस किसके साथ में, थर्टी नाइन और thirty nine zero point three nine से मल्टीप्लाई करना है। देखो इसको मल्टीप्लाई करना है किससे, जीरो पॉइंट थ्री नाइन से मल्टीप्लाई करना है। बताइए कितना आसान हो गया ये। अब देखिए इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो hundred by thirty nine into ये आ जाएगा आपका थर्टी नाइन, पॉइंट को हटा दिया तो पॉइंट के पीछे दो डेसिमल है तो हम लोग दो जीरो लगा देंगे। देखिए दो डिजिट है तो दो दो जीरो लगा देंगे नीचे, ठीक है। थर्टी नाइन और थर्टी नाइन को कैंसिल करेंगे तो यहाँ से आपका जो वैल्यू आएगा सॉल्व करने पर वो कितना आएगा, एक। अब देखिए नीचे से तो हम लोग को जब मैंने इसको सॉल्व किया, ये पूरे को सॉल्व किया, तो पूरे को सॉल्व करने पर कितना मिला मुझको, एक, और एक से दो को भाग करना है ऊपर वाले नंबर को, तो रिजल्ट क्या आएगा, दो आएगा। बात क्लियर। चलिए लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए जो कि बहुत ही बढ़िया है। फिर इसके बाद में मैं आप लोग को एक इसी टाइप का एक क्वेश्चन करवाऊंगा, फिर सेशंस को करते हैं एंड, ठीक है ना। चलिए देखिए अब इस क्वेश्चन को हम लोग कैसे करेंगे। चलिए इस क्वेश्चन को हम लोग करने की कोशिश करते हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ पर आप लोग के लिए स्टेप लिख दे रहा हूँ, वन स्टेप, स्टेप नंबर टू क्या क्या करना होता है, और स्टेप नंबर थ्री में यहाँ पर तीनों ही स्टेप लिख के दिखा रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पर देखिए एक दो तीन स्टेप करना है। फर्स्ट स्टेप में क्या करेंगे देखिए, ठीक है ना। तो फर्स्ट स्टेप में इसको और इसको मल्टीप्लाई करेंगे, तो देखिए इसको और इसको मल्टीप्लाई करने पर क्या आएगा, इसको और इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा ये वन माइनस ए, ठीक है, और प्लस क्या करना है, ए करना है, और नीचे क्या हम लोग के पास में वन माइनस ए। बात क्लियर है ना। चलिए अब ये ए से ये ए कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ पर हम लोग के पास में क्या आया बताइए, one minus one by one minus A, One by one minus A, ये हम लोग के पास में आया, ठीक है। अब हम लोग को क्या करना होता है, देखिए उल्टा करके मल्टीप्लाई कर देना है। देखिए यहाँ पर तो है, ये वाला काम तो हो गया, ठीक है। अब स्टेप टू में देखिए क्या करना है, यहाँ पर वन है लेकिन वन के साथ में माइनस है। अभी अब इस ए वन माइनस ए को ऊपर ले जाके मल्टीप्लाई करेंगे वन के साथ में, तो फिर ये क्या आएगा, वन माइनस ए ही आएगा ना, वन माइनस क्या आएगा, ए आएगा, वन माइनस ए, और नीचे क्या होगा वन। इसका होना या ना होना कोई मतलब नहीं रखता। अब देखिए इसको सॉल्व करेंगे तो क्या आएगा, देखिए स्टेप टू को, यानी जो स्टेप टू में जो है ना इसको सॉल्व करेंगे तो क्या आएगा, ये वन माइनस ब्रैकेट को ओपन करेंगे तो ये वन होगा, ये माइनस और ये माइनस क्या होगा, प्लस ए हो जाएगा, ये कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ से क्या आएगा हम लोग के पास में ए आएगा। देखिए यहाँ का जो सॉल्यूशंस मिला इसको सॉल्व करने के बाद में हम लोग को क्या मिला बताइए, यहाँ से मिला हम लोग को केवल ए। बात क्लियर है, क्या मिला, ए मिला। अब देखिए यहाँ तक तो काम खत्म हो गया। अब हम लोग क्या करेंगे, हम लोग के पास में देखिए यहाँ पर है ए वन माइनस और ऊपर में भी ए और नीचे में भी क्या है ए, ठीक है ना, क्योंकि ए के नीचे तो वन है, ऊपर जाके ए से मल्टीप्लाई करेगा तो भी वो क्या रहेगा, ए ही तो रहेगा ना। अब देखिए ए से ए को कैंसिल किया तो कितनी बार गया, वन बार, ठीक है। तो फाइनली हम लोग के पास में क्या बचा, वन माइनस वन, ठीक है ना, क्या बचा वन माइनस वन, और वन माइनस वन क्या होता है जीरो। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर होगा वो क्या होगा, जीरो होगा। बात आई समझ में। चलिए अब जानने की कोशिश करते हैं, यदि इस टाइप के Ladder Fraction में थोड़ा सा एडवांस क्वेश्चंस आ जाए तो एडवांस क्वेश्चंस किस प्रकार से बनाया जाता है और इसको करने का जो सही तरीका होता है वो क्या होता है। देखिए हम लोग को मान लीजिए कि कोई क्वेश्चन दे दिया इस प्रकार से A plus one by B plus one by C plus one by D इस प्रकार से दे दिया, इज इक्वल टू कितना दे दिया यहाँ पर थर्टीन बाई फाइव, ठीक है। तो अभी तक जो क्वेश्चन था उसको हम लोग नीचे से ऊपर की तरफ सॉल्व करते हुए जा रहे थे, लेकिन अब हम लोग को क्या करना होता है कि हम लोग को ऊपर से नीचे की तरफ सॉल्व करते हुए आना होता है, ठीक है, इस टाइप के क्वेश्चन में। तो अब देखिए हम लोग से यहाँ पर क्या पूछा जा सकता है, यहाँ से पूछा जा सकता है A plus B plus C plus D, या कुछ भी पूछा जाए, A plus B plus C minus D इस प्रकार से पूछा जा सकता है, ठीक है। या हो सकता है ये पूछ दिया जाए आप लोगों से A plus B plus C minus D कितना होगा, इस प्रकार से क्वेश्चन बनाया जाता है। तो इस टाइप के क्वेश्चंस को हम लोग कैसे डील करेंगे, तो हम लोग को हमेशा नीचे ऊपर से नीचे की तरफ आना होता है। देखिए तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, देखिए हम लोग के पास में ये A plus one by B plus one by C plus one by D है ना, तो हम लोग ऊपर से नीचे की तरफ सॉल्व करते हुए आएंगे और वैल्यू को कंपैरिजन करके लिख देंगे यहाँ पर। बात आई समझ में। तो देखिए जो ये तेरह बटे में पाँच है ना, सबसे पहले आप लोग को इसको सिंप्लीफाई करना होगा। ये जो तेरह बटे में पाँच है इसको आप लोग कैसे लिख सकते हैं, देखिए तेरह को पाँच से भाग करेंगे तो पाँच दूनी दस, तो इसको हम लोग दो प्लस तीन बटे पाँच भी तो लिख सकते हैं। देखिए पाँच दूनी दस प्लस तीन कितना होगा, तेरह। यानी कि यहाँ से साफ साफ है कि यदि मैं इसको इस प्रकार से ब्रेक करके लिखूँ तो ये हो जाएगा आपका दो तीन बटे में पाँच। बात आई समझ में? तो यहाँ पर देखिए हम लोग को कंपैरिजन करना है। देखिए प्लस के आगे कौन है, प्लस के आगे टू यहाँ पर नंबर में, और यहाँ पर कौन है, ए। तो इसका मतलब ए का जो वैल्यू होगा वो किसके बराबर होगा बताइए, ए का वैल्यू टू के बराबर होगा। बात आई समझ में? फिर उल्टा देना है, उल्टा कर देना है। अब देखिए उल्टा कर देना है इसको, इनकी उल्टा, इसको तीन बटे पाँच को उल्टा कर देना है तो ये क्या होगा, पाँच बटे में तीन। बात आई समझ में? पाँच बटे में तीन, ये होगा आपका पाँच बटे में तीन। जो पाँच है ना ऊपर में, पाँच को तीन से भाग करना है तो कितनी बार जाएगा बताइए, तीन एक तीन प्लस दो बटे में क्या आएगा, ये तीन आएगा, है या नहीं? देखिए तीन एक तीन और दो कितना होगा, पाँच। ठीक है, तो तीन एक तीन और दो कितना, पाँच। तो ये पाँच बटे में तीन का मतलब होता है। तो यहाँ से मुझको और एक चीज़ मिला, देखिए बी को यदि मैं कंपैरिजन करने, करने की कोशिश करूँ तो बी बराबर कितना है, बी की बी बराबर कितना होगा, एक होगा। ठीक है ना। अब बताइए फिर हम लोग क्या करेंगे, जो दो बटे में तीन है ना इसको फिर उल्टा कर देंगे। ठीक है ना, इसको उल्टा करने पर क्या होगा, ये तीन बटे में दो होगा। बात क्लियर है ना। अब तीन को भाग करेंगे दो से तो हम लोग इसको कैसे लिख सकते हैं, देखिए दो एक बटे एक, एक बटे में दो लिख सकते हैं या नहीं लिख सकते, बात समझ में आ रहा है ना। तो चलिए ये कितना आएगा, दो एक दो और एक कितना होगा, तीन बटे में दो। तो यहाँ से फिर जो सी है ना, सी कितना आ रहा है बताइए, सी भी तो कितना आ रहा है, सी भी तो वन आ रहा है। अब बचा हम लोग के पास में डी, तो डी कितना होगा, देखिए डी कहाँ पर है, डी तो यहाँ पर है, नीचे है सबसे नीचे, तो नीचे कौन है, दो है। तो हम लोग हमारे पास में क्या आ गया, दो एक एक दो आ गया, ए बी और सी, ए बी सी और डी का वैल्यू। ठीक है ना। तो यहाँ से हम लोग का यदि ये पूछा जाए तो सम कितना होगा, अब तो आप लोग बता पाएंगे ना सम कितना आएगा। ठीक है, चलिए एक और एग्जाम्पल लेते हैं इससे। मान लेते हैं कि हमारे पास में एक क्वेश्चन से ये देखिए A plus one by B plus one by C plus one by D is equal to लिखा हुआ है हम पर, मान लेते हैं यहाँ पर छब्बीस बटे में सत्रह, ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से। ठीक है, तो कैसे इसको सॉल्व करना होता है, तो हम लोग फिर ऊपर से नीचे की तरफ आएंगे। देखिए लिखा हुआ है क्या, A plus one by B plus one by C plus one by D लिखा हुआ है। अब क्या करना होता है, हम लोग को ऊपर से सॉल्व करते हुए आना होता है और हम लोग से पूछा जा सकता है यहाँ पर बताइए A plus B plus C plus D का वैल्यू क्या होगा। ये हम लोग का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। तो चलिए कैसे करते देखिए, हम लोग क्या करेंगे, सत्रह को सबसे, छब्बीस को सबसे पहले भाग करेंगे तो सत्रह से तो क्या आएगा, देखिए इसको ब्रेक करेंगे तो ये आएगा one plus nine by seventeen होगा या नहीं होगा बताइए। ठीक है ना, one plus nine by seventeen होगा। देखिए one plus nine by seventeen हो गया। चलिए यहाँ पर आ गया one plus nine by seventeen.
ठीक है। तो ए का मान कितना आया, ए का मान तो वन आ गया। देखिए ए बराबर कितना आया, ए बराबर कितना है, ए बराबर वन है। बस कंपैरिजन करना है आप लोग को, ठीक है। अब देखिए फिर सेवनटीन को उल्टा करेंगे, sorry seventeen nine by seventeen को उल्टा करेंगे तो ये क्या आएगा बताइए, सेवनटीन बाई नाइन। फिर सेवनटीन को नाइन से भाग करेंगे तो क्या आएगा, नाइन वन जो नाइन प्लस एट बाई क्या होगा, ये नाइन होगा। बात क्लियर है ना। अब देखिए बस उल्टा करना है, तभी भी तो हम लोग उल्टा ही तो कर रहे थे ना। अब देखिए बी का मान यहाँ से कितना आया, बी का मान भी तो कितना आ रहा है, वन ही आ रहा है। अब फिर ये आठ बटे में नौ को हम लोग क्या करेंगे, नौ बटे में आठ करेंगे। फिर यहाँ पर लिखेंगे क्या, देखिए हम लोग इसको नौ बटे में आठ को सॉल्व करें तो ये आठ एक आठ, एक बटे में आठ आएगा, आएगा या नहीं आएगा बताइए। तो सी का मान यहाँ से कितना हुआ, एक हुआ, और डी का मान देखिए कितना हुआ, आठ हुआ। बात आई समझ में। तो हम लोग को सारी वैल्यू मिल गई, ए बी सी और डी की वैल्यू कितनी कितनी है, एक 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 और एक कितना है, आठ है। बात आई समझ में। तो यहाँ से क्वेश्चन बनाया जा सकता है। अब इनको जोड़ने पर वैल्यू कितना आएगा बताइए, आठ और तीन ग्यारह आएगा। क्लियर है। तो चलिए सेशंस को यहीं पर एंड करते हैं, आज के लिए इतना ही। हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में और लेते हैं हम लोग नेक्स्ट क्लास में हम लोग बोर्डमास रूल से जितने भी क्वेश्चंस बनाए जाते हैं उन सारे क्वेश्चन को डिस्कस करने की कोशिश करेंगे SIMPLIFICATION में। और बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपका आ, ये Ladder Fraction वाला टॉपिक, यहाँ से क्वेश्चन एग्जाम में आता ही आता है, ठीक है ना। तो चलिए आप लोग घर में प्रैक्टिस करना खुद से एक बार, और मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्लास में। और यदि आप लोग को वीडियो पसंद आ रहा हो तो अपने दोस्तों के साथ में भी शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और, और साथ साथ में वीडियो को लाइक भी कर देना, ठीक है ना। तो चलिए रखते हैं, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्लास में।